हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel study zone पर। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Indian post GDS Jharkhand result के बारे में। यहाँ पर दोस्तों, झारखंड के रिजल्ट को लेकर कैंडिडेट्स काफ़ी ज़्यादा कन्फ्यूज़न में हैं, क्योंकि अभी तक जो है झारखंड जीडीएस की रिज़ल्ट नहीं आई है। क्योंकि दोस्तों, लगभग झारखंड जीडीएस की रिज़ल्ट को लेकर कैंडिडेट्स के मन में कहीं ना कहीं इस चीज़ को लेकर उलझन है कि आखिर झारखंड जीडीएस की रिज़ल्ट कब आएगी और कब से हम जो है अपनी रिज़ल्ट को देख सकते हैं। क्योंकि दोस्तों, यहाँ पर कहा जाता है कि जब भी कोई झारखंड जो है रिज़ल्ट डिक्लेयर करता है तो उसके एक महीना बाद जो है सेकंड जो है रिज़ल्ट डिक्लेयर करता है। तो यहाँ पर दोस्तों पंजाब की 23 फरवरी के अंदर जो है रिज़ल्ट डिक्लेयर कर दी गई थी। लगभग यहाँ एक महीने से ऊपर हो चुका है, लगभग डेढ़ महीने कह सकते हैं, पर यहाँ झारखंड की जीडीएस की रिज़ल्ट नहीं आई है। पर यहाँ झारखंड जीडीएस को लेकर अफवाहें आपको पिछले महीने में काफ़ी देखने को मिली थी, क्योंकि दोस्तों काफ़ी कैंडिडेट्स को एसएमएस आ रहा था कि आपकी जो है सिलेक्शन हो चुकी है और काफ़ी कैंडिडेट्स को कॉल भी आ रहा था कि आपकी जो है मेरिट में नाम आ चुकी है, इतनी आपको फ़ी डिपॉजिट करनी पड़ेगी तब जो है आपकी यहाँ पर सिलेक्शन होगी। तो इसको लेकर मैंने पिछले वीडियो में बताया था कि Jharkhand Indian post office GDS के ऑफिशियल वेबसाइट पर कि कभी भी जो है जीडीएस की तरफ से आप सभी को कभी कांटेक्ट नहीं किया जाएगा। अगर कांटेक्ट भी किया जाता है तो कभी भी आपसे जो है फ़ी डिपॉजिट की मांग नहीं की जाएगी। तो इस चीज़ को आप यहाँ पर फेक माने। अब दोस्तों इसी चीज़ को लेकर कैंडिडेट्स का काफ़ी कमेंट आता है, देखने को मिलता है कि हमारी जो है सर जीडीएस की रिज़ल्ट कब आएगी, झारखंड जीडीएस की रिज़ल्ट कब आएगी, क्योंकि लगभग यहाँ पर डेढ़ महीना हो चुका है पंजाब की रिज़ल्ट आए हुए, पर यहाँ अभी तक जो है झारखंड जीडीएस की रिज़ल्ट नहीं आई है। तो यहाँ पर दोस्तों हम आपको बताने वाले हैं कि झारखंड जीडीएस की रिज़ल्ट में इतनी डिले क्यों हुई है, क्या वजह से डिले हुई है, और जो मीडिया रिपोर्ट निकल कर आ रही है, सोशल मीडिया रिपोर्ट निकल कर आ रही है कि झारखंड जीडीएस की जो रिज़ल्ट है वो कब तक आपको देखने में मिल जाएगी, वो क्या अप्रैल के माह में जारी हो सकती है या नहीं हो सकती है, इसके बारे में आपको संपूर्ण जानकारी आज की इस वीडियो में मिलने वाली है। तो बने रहिएगा दोस्तों हमारे YouTube channel study zone के साथ। दोस्तों वीडियो पसंद आए तो एक लाइक जरूर करिएगा, क्योंकि एक लाइक से काफ़ी ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है हमें वीडियो बनाने में, इसलिए दोस्तों एक लाइक जरूर करिएगा। और साथ ही दोस्तों इस वीडियो को शेयर जरूर करिएगा। जो कैंडिडेट झारखंड जीडीएस की रिजल्ट का इंतजार कर रहे हैं उन सभी को ये अपडेट पता होना चाहिए कौन से रीज़न की वजह से झारखंड जीडीएस की रिजल्ट डिले हुई है और अभी कितना टाइम लगेगा इसकी रिजल्ट आने में, उन तक जरूर शेयर करिएगा। और साथ ही दोस्तों आप अगर टेलीग्राम चलाते हैं तो ज़रूर हमारे जो है टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिएगा। डिस्क्रिप्शन के अंदर आपको लिंक मिलेगा, आप वहां से हमें फॉलो कर सकते हैं, क्योंकि झारखंड जीडीएस की अगर कोई भी अपडेट आती है तो सबसे पहले आपको जहां पर टेलीग्राम पर देखने को मिल सकती है। इसकी आपकी ये बेनिफिट रहेगी कि कोई भी अपडेट आपसे छूटेगी नहीं। और साथ ही आप हमें फेसबुक पेज पे भी फॉलो कर सकते हैं बेहतर जानकारी के लिए। तो अब यहाँ पर दोस्तों दो वजह दिख रही है कि झारखंड जीडीएस की रिजल्ट में डिले हो रहा है। यहाँ पर दोस्तों एक चीज़ आपने हमेशा नोटिस किया होगा कि अगर झारखंड जीडीएस कोई भी जो है न्यू रिक्रूटमेंट निकालता है तो वो तब तक उस भर्ती का जो है रिजल्ट डिक्लेयर नहीं करता है जिसकी रिजल्ट डिक्लेयर करनी चाहिए। यहाँ पर दोस्तों पंजाब की रिजल्ट डिक्लेयर करने के बाद उसके या तीन या चार दिन के बाद जो है जीडीएस ने दो नोटिफिकेशन जारी किए, यहाँ पर एक जो है चंडीगढ़ के लिए और यहाँ पर एक केरला के लिए। क्योंकि दोस्तों एक चीज़ हमेशा देखा गया है या माना गया है कि अगर जीडीएस रिजल्ट कोई भी न्यू रिक्रूटमेंट निकालता है तो जब तक उस भर्ती के फॉर्म सबमिशन डेट पूरे नहीं हो जाते हैं, उसकी प्रक्रिया पूरी नहीं हो जाती है, तब तक वो रिजल्ट को यहाँ पर पोस्टपोन करके रखता है। जो जो रिक्रूटमेंट पूरा होने के बाद तीन से चार दिन के बाद ये जो है रिक्रूटमेंट की जो है रिजल्ट डिक्लेयर करता है। तो यहाँ पर दोस्तों अगर जो झारखंड जीडीएस की जो रिजल्ट है वहाँ पर जो 1118 पोस्ट के लिए वैकेंसी निकाली गई थी, जिसपे कि यहाँ पर कि उसी के बाद जो है पंजाब की जो रिजल्ट आने के बाद यहाँ पर डेट जो जारी कर दिया गया आठ तीन दो हज़ार सात को यहाँ पर ये दो वैकेंसी निकाली गई। तो यहाँ पर दोस्तों उनकी एंड डेट थी सात चार दो हज़ार इक्कीस, पर यहाँ पर डेट को बढ़ाया गया फॉर्म और ज़्यादा भरने के लिए कि कोई कैंडिडेट छूटे नहीं, यहाँ पर दस चार दो हज़ार इक्कीस यहाँ पर रखा गया। तो इसी को लेकर यहाँ पर दोस्तों डिले किया जा रहा है, क्योंकि जब भी न्यू रिक्रूटमेंट निकालती है तब तक वो कोई भी जो है जो पोस्ट है जिसकी जिसकी मेरिट बन चुकी है, जिसकी रिजल्ट बन चुकी है, तब तक वो डिक्लेयर नहीं करता है जब तक कि उसकी जो है रिक्रूटमेंट की फॉर्म सबमिशन डेट ख़त्म ना हो जाए। और यहाँ पर एक चीज़ की और भी मान सकते हैं कि इसको लेकर कैंडिडेट जो है, कोई कोई कैंडिडेट काफ़ी ज़्यादा अफवाह उड़ाते हैं कि आपकी जो नाम आ रही है मेरिट में कॉल आ रही है, इस चीज़ को लेकर भी रिजल्ट में थोड़ी डिले हो रही है, क्योंकि दोस्तों काफ़ी तेज़ी से ये सब चीज़ वायरल होती है और जीडीएस को भी इसके बारे में पता होता है। तो इसी को चीज़ को लेकर यहाँ रिजल्ट में देरी के होने के कारण है। पर दोस्तों मैं आपको बताता हूं कि झारखंड जीडीएस का अगर रिजल्ट आएगा तो वो कब आएगा। यहां पर दोस्तों एग्जैक्टली डेट तो नहीं कर सकते हैं, जो शीशा सोशल मीडिया के रिक्वायरमेंट के हिसाब से जो पता चल रहा है वो हम आपको बताते हैं। क्योंकि दोस्तों झारखंड जीडीएस का जो रिजल्ट है वहाँ पर दोस्तों यहाँ पर पंद्रह या सोलह अप्रैल को आपको यहाँ पर आने की पूरी चांसेस बन रही है। क्यों दोस्तों यहाँ पर? क्योंकि दोस्तों बीच में आपको यहाँ पर जो है दस चार दो हज़ार इक्कीस तक डेट को एक्सटेंड किया गया, यहाँ तक तो आपकी रिजल्ट आने की बात नहीं है, क्योंकि दोस्तों उसके बाद जो है चार से पाँच दिन के बाद जो है रिजल्ट डिक्लेयर करने की यहाँ पर जो है जो है डेट हो सकती है, क्योंकि दोस्तों झारखंड जीडीएस की रिजल्ट काफ़ी डिले हो चुकी है। इसको लेकर आपको कोई भी नोटिस बताया नहीं जाएगा। यहाँ पर आप सभी के लिए जो है डायरेक्ट रिजल्ट की अनाउंसमेंट की कर दी जाएगी कि रिजल्ट की यहाँ पर जो है आपको पीडीएफ मिल जाएगी कि कौन-कौन कैंडिडेट सेलेक्ट हैं। इसको लेकर आप ये मत सोचिएगा कि झारखंड जीडीएस द्वारा एक जो है नोटिस डाला जाएगा कि आपकी रिजल्ट इस दिन आने वाली है या पेपर या न्यूज़पेपर के अंदर इसके बताया जाएगा। यहाँ पर दोस्तों काफ़ी डिले हो चुका है, लगभग डेढ़ महीना से ऊपर हो चुका है। अब यहाँ पर आपकी डायरेक्ट यहाँ पर 15 या 16 अप्रैल को आपको रिजल्ट देखने को मिल सकती है। जो भी अपडेट आ रही थी दोस्तों मैंने आपको बता दिया। उम्मीद है कि वीडियो पसंद आई है। पसंद आई तो लाइक करेंगे, शेयर करेंगे और दोस्तों वीडियो अच्छा लगा है तो ज़रूर लाइक करके जाइएगा और साथ ही शेयर जरूर करिएगा। और अभी तक आपने हमारा यूट्यूब चैनल study zone को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो फिर मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद। अगर फिर भी किसी तरह का कन्फ्यूजन है या कोई क्यूरीज है तो आप कमेंट के माध्यम से पूछ सकते हैं, हमारे तरफ से आपकी पूरी सहायता की जाएगी। तो फिर मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद।